नमस्कार दोस्तों, मैं कुलदीप। आज मैं आपको हस्तरेखा के विषय में बात करूंगा और तो और कुछ ऐसी जानकारी दूंगा जो आप लोगों को बहुत कम लोगों को मालूम होगा। चलिए दोस्तों, मैं आपको ज़्यादा समय नहीं लूँगा, तो इस वीडियो को पूरा देखना जिससे आपको आसानी से समझ में आ सके। सबसे पहले मैं दोस्तों पर्वतों के बारे में बताऊंगा, क्योंकि पर्वत के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। ये दोस्तों, ये जो होता है बुद्ध पर्वत है, यहाँ पे ये बुद्ध पर्वत होता है जो ऊपर कनिष्ठ का उंगली कहते हैं इसको, और ये सूर्य पर्वत की उंगली है, अनामिका जिसको बोलेंगे। यह स्थान सूर्य पर्वत का होता है। और ये उस उंगली जो है मध्यमा उंगली है, और ये स्थान जो होता है शनि स्थान होता है। अब मैं आपको बताऊंगा, ये ये पर्वत होता है गुरु पर्वत होता है, और इसको तर्जनी उंगली बोलते हैं, ये नीचे गुरु स्थान होता है, ठीक है। ये जो आज मैं इसके बारे में चर्चा करूंगा, इन पर्वतों के बारे में बताया मैंने आपको। अब इस, इस हाथ में ऐसी क्या विशेषता है, यह यह जो मनुष्य को महान बनाती है और अच्छा उच्च पद पर बैठाती है। चलिए दोस्तों, अब देखते हैं हम किसे कैसे क्या है। और आप इस हाथ में देखेंगे तो तीन चीज़ें दिखाऊंगा। चौथी चीज़ है इसमें एक पर्वत, जिसमें बोलेंगे तर्जनी उंगली, वो अलग बताती है। सबसे पहले हम देखेंगे हृदय रेखा। जो हृदय रेखा देखिए आप, गुरु स्थान तक जा रही है, जो मनुष्य को महान बनाती है और तो और उच्च पद तक ले जाती है। अब हम देखेंगे मस्तिष्क रेखा। मस्तिष्क रेखा देखिए आप कितनी विशाल है। यह बताती है कि मस्तिष्क इनकी सोचने की क्षमता कितनी है और कितना लंबा कितना सोच सकते हैं। और अच्छा, ऐसे जो व्यक्ति के जो हाथ में मस्तिष्क रेखा होती है वह बहुत ही ज़्यादा पावरफुल दिमाग का होता है। मस्तिष्क बहुत तेज होता है, सोचने की क्षमता बहुत तेज होती है। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको दिखाऊंगा भाग्य रेखा। ये जो भाग्य रेखा देखिए आप, यहाँ तक गई हुई है साथ में, ठीक है ना। तो ये भी एक अच्छा चिन्ह है। अब आप देखेंगे ध्यान से तो आपको बताऊंगा अनामिका उंगली और तर्जनी उंगली में कितना अंतर है। अनामिका उंगली मैंने बताया था आपको ये वाली है और तर्जनी उंगली ये वाली है, ठीक है। अब देखिए ये जो अनामिका उंगली है यहाँ तक आ रही है, जिसे सूर्य पर्वत भी बोला जाता है, और ये तर्जनी जो उंगली है इसके इस नीचे गुरु पर्वत का स्थान होता है। आप देखिए कितना अंतर है। जिस व्यक्ति के हाथ में इतना अंतर होगा तो मैं यकीन दिलाता हूँ वो उच्च पद पर बैठा हुआ होगा। जो ये हाथ मैं आपको दिखा रहा हूँ ये है एक आरटीओ ऑफिसर का, ठीक है। मैं नाम लेना नहीं चाहता उनका, लेकिन ये आरटीओ ऑफिसर का है। और ऐसे व्यक्ति या चाहे महिला हो चाहे पुरुष हो, वो आरटीओ ऑफिसर या अच्छे पद पर बैठ सकते हैं, अच्छे पद की निशानी होती है। तो ये मैंने हाथ आपको आज इसलिए दिखाया जिससे आपको हाथ के बारे में अच्छा ज्ञान हो सके और अपने बारे में आप जान सकें, ठीक है। तो अगर आप अध्ययन कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं या कुछ बनने की आप पास में आ रहे हैं और हिम्मत हार रहे हैं, तो आपको हिम्मत हारने की ज़रूरत नहीं है। आपका हाथ बहुत अच्छा है। आशा करता हूं दोस्तों आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ दोस्तों दूसरे को शेयर जरूर करें। धन्यवाद।